पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग से बीजेपी सांसद SS Ahluwalia मोदी सरकार के नए मंत्री बने हैं। कितनी बड़ी ज़िम्मेदारी और कितनी बड़ी चुनौती?
जिम्मेदारी तो जिम्मेदारी होती है, बड़ी और छोटी नहीं होती है। देश जब से स्वाधीन हुआ है, चुनौतियों का सामना करता रहा है और समय समय पर चुनौतियाँ बदलती रहती हैं। राष्ट्र निर्माण का काम पूर्व पुरुषों ने भी किया है, राष्ट्र निर्माण का काम आज भी करना है। किंतु वैश्वीकरण के युग में जिस वक्त ग्लोबलाइजेशन का माहौल हो, उस वक्त आपकी कंपटीशन राज्यों के प्रति नहीं पर राष्ट्रों के प्रति है। उनका कंपटीशन एक राष्ट्र से दूसरे राष्ट्र के साथ है और उसके लिए देश को तैयार करना, तो उस तैयारी में राष्ट्र निर्माण का जो काम है, जो मोदी जी ने चुना है, और उसका लाभ कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक और कच्छ से लेकर कोहिमा तक अंतिम पायदान पे जो बैठा इंसान है उसको पहुँच सके, उसकी कोशिश है।
अहलूवालिया जी, लंबा सियासी सफर, लंबा तजुर्बा, जब सरकार का गठन हुआ था केंद्र में तब उम्मीद की जा रही थी कि आपको ज़िम्मेदारी मिलेगी, उसके बाद विस्तार हुआ तब भी नहीं मिली। ये जो समय है, समय को लेकर कहा जा रहा है कि आपका चयन क्या विशुद्ध चुनावी समझा जाए, क्योंकि पंजाब में चुनाव है।
ऐसा है, मैं तो अगर कहूँ तो मैं तो एक विस्थापित परिवार से हूँ। सियालकोट से मेरा परिवार, मेरे पूर्वज विस्थापित हुए थे और बंगाल में जाके बसे थे। वहाँ मेरा जन्म हुआ और वहाँ से मैं कलकत्ता विश्वविद्यालय में पढ़ा लिखा और वहीं से वकालत पास की और उसके बाद मैं प्रतिनिधित्व करता रहा 12 साल बिहार का और 12 साल झारखंड का। अभी मैं 2 सालों से प्रतिनिधित्व कर रहा हूं पश्चिम बंगाल का, उत्तर बंगाल के दार्जिलिंग लोकसभा से, और जो लोकसभा 3 अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डरों से घिरा हुआ है। मेरा काम उत्तर पूर्व में मेरे को प्रभारी बनाया गया। 2004 से लेकर 2014 तक मैं अपना प्रभार का काम सौंपता रहा। पार्टी जहां पर भी जो काम देती है, जिस काम को निभाने का काम देती है, अपनी क्षमता के हिसाब से मैं खरा उतरने की कोशिश करता हूं।
राजनीतिक बहस में सर तमाम सवाल उठ रहे हैं, लेकिन पंजाब की जो स्थिति है, बीजेपी और अकाली गठबंधन जो है उसमें उतनी मजबूती अब नहीं दिख रही है जितनी दावेदारी होनी चाहिए। चुनाव है, नवजोत सिंह सिद्धू को राज्यसभा भेजा गया, आपको मंत्री बनाया गया, इसका कोई सियासी लाभ देखते हैं आप?
नहीं, नवजोत सिंह सिद्धू कोई आकाश से गिरे हुए नहीं है, वो तो लोकसभा के सांसद रह चुके, वहां उनकी पत्नी वहां पर एमएलए रह चुकी, तो ऐसा नहीं है। वो एक राजनीतिक परिवार है, एक राष्ट्र की अच्छी हस्ती है और उसको राज्यसभा में लाया गया, एक स्पेशलाइज्ड पोजीशन में लाया गया है और वो अपना पूरा योगदान देंगे उसमें।
काफी वक्त पहले, करीब 20 साल पहले भी राज्य मंत्री और फिर राज्य मंत्री, लगता है कि एक बड़ी ज़िम्मेदारी का हक बनता था आपका और मिलनी चाहिए थी।
ऐसा है कि मंत्री मंत्री होता है, चाहे वो पहले का हो और अब का हो।
एक आखिरी सवाल, आपका काम जिस तरह रहा, राज्यसभा में भी रहे, कोई प्राथमिकता जिम्मेदारी को निभाने में कोई बात पोर्टफोलियो को लेकर?
मैंने आ, कभी भी आ, कोई प्राथमिकता नहीं रखी। अपनी जिंदगी का एक ही फलसफा बनाया कि ऐ ना खुदा मुझे किनारों से दूर ही रखना, उधर ले चल जिधर से तूफान उठने वाला है।
बहुत बहुत शुक्रिया और शुभकामनाएं आपको। SS Ahluwalia जी का कहना है कि पहले भी उन्होंने जिम्मेदारी को बखूबी निभाया है और अब भी इस नई जिम्मेदारी को वो बेहतर तरीके से निभाएंगे। कैमरामैन विवेक सिंह के साथ Raghvendra Dwivedi, news world India, Delhi.